नमस्कार, गुड इवनिंग। Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। Current affairs का जो सेक्शन है छत्तीसगढ़ का, उसको आगे लेकर चलते हैं। लास्ट जो वीडियो है उसमें 1 से 15 जुलाई तक देख लिया था। इस वीडियो में हम लोग 16th से लेके 22 July, 16 से लेके 22 जुलाई 2022 तक के current affairs को देख लेंगे। एक बार फिर से कह देता हूँ, जून का डाल दूंगा, जून जून मत करते रहो, जुलाई चल रहा है, पहले जुलाई पढ़ लो, ठीक है। चलो तो अपन टाइम को वेस्ट नहीं करते, सीधा पहुंच जाते हैं खाली स्लाइड पे। खाली स्लाइड पे क्या है तो पता होना चाहिए आपको एक साहित्यकार, ठीक। तो उसके लिए एक सेंटेंस याद रखना। देखो तो ना, बसंत ऋतु, बसंत का सीजन, स्प्रिंग सीजन बोलते हैं इंग्लिश में, उसमें मोर एक जन मितान है, वो मितान के घर में कहा है अंगना, तो अंगना में एक ठो आमा पेड़ लगे हैं, समझ में आया? तो मैं क्या बोला, बसंत ऋतु है और मैं मोर मितान के अंगना में एक ठो आमा पेड़ लगे हैं। अब देखना, बसंत से आपको याद रखना है बसंती वर्मा। तो बसंती वर्मा जी क्या हैं? तो श्रीमती बसंती वर्मा साहित्यकार। मितान से इनकी एक रचना मितानिन, एक रचना। अंगना से एक रचना है मोर अंगना के फूल, और आमा से है मौरे मोर आमा के डारा। और ये तीनों तीनों जो रचना है सब क्या है, तो ये है काव्य संग्रह, सब के सब काव्य संग्रह, ठीक। तो मैं क्या बोला आपको, क्या याद रखना है, एक सेंटेंस, बसंत ऋतु में मोर मितान के अंगना में आमा पेड़ है, ठीक। बसंत से बसंती वर्मा, मितान से मितानी ने एक रचना, अंगना से मोर अंगना फूल अगली रचना, आमा मौरे मोर आमा डारा ये तीसरी रचना। और मैंने क्या बताया, तीनों के तीनों जो रचनाएं हैं वो क्या है, काव्य संग्रह। चलिए तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, इसके बाद अपन ना लास्ट जो वीडियो था उसमें कुछ क्वेश्चंस दिए थे मैंने लास्ट में, उनके आंसर्स को देख लेते हैं। मोर महापौर मोर द्वार कार्यक्रम की शुरुआत लास्ट वीडियो में देख लिए थे, Raipur से शुरुआत हुई थी, ठीक है। अगला, छत्तीसगढ़ में नगर वन परियोजना की शुरुआत, ये भी लास्ट वीडियो में कोंडागांव देखे थे, ध्यान में होना चाहिए आप लोगों को। झुमका आइलैंड कोरिया में देखे थे, याद करो।
अगला क्वेश्चन, सही कथन, स्कूलों में शनिवार का दिन बैगलेस होगा, प्राइमरी और मिडिल स्कूल के बच्चे बिना बैग के स्कूल जाएंगे। ठीक बात है, दोनों तो क ख दोनों क्या है, सही है। अगला, मोर आखर और स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट याद करो, जीपीएम गौरेला पेंड्रा मरवाही याद आ रहा होगा। ठीक है, अब इसके बारे में सही कथन का चयन करना है। पहला, मोर आखर कार्यक्रम जो है प्राथमिक शालाओं में बच्चों की पढ़ने लिखने की क्षमता को अधिक प्रभावी बनाने की पहल है। ठीक बात है। अरे नहीं जाना है जी, रहा रहा रहा। हाँ, अगला खा, स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट के तहत खेल के माध्यम से प्राथमिक शालाओं के बच्चों को प्रायोगिक व्यावहारिक पद्धति से ही उनको तैयार किया जाएगा, ये भी ठीक है, कोई दिक्कत का बात नहीं है। और दोनों कार्यक्रम यूनिसेफ चला रही है, ये भी ठीक बात है। तो सही पूछा है तो क ख ग तीनों सही होना चाहिए। ए जाहूँ कथे रहानगा कहाँ जावत हस। चलो अगला लास्ट क्वेश्चन, पौधों का सुपोषण कार्ड कोरिया में देखे थे अपन, अरे ऐसे, हाँ ठीक, अब ठीक है, जब प्यार से चलाऊँ ना तब हड़बड़ में चला थे नहीं चला थे वह। चलिए तो आज का सबसे पहला टॉपिक देखते हैं अपन, क्या है, हर घर तिरंगा अभियान। तो पहले ना इस current affairs में आने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताता हूँ, उसको आप लोग समझोगे तो बैकड्रॉप अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो 22 जुलाई 1947 आपको पता होना चाहिए, जो तिरंगा झंडा था या ट्राई कलर इंग्लिश में, इसको हम लोग क्या किए थे, अडॉप्ट कर लिए थे। किसके रूप में हम लोग ने इसको अडॉप्ट कर लिया था, स्वीकार कर लिया था, हमारे राष्ट्रीय ध्वज के रूप में। क्लियर है ये। फिर संस्कृति मंत्रालय या मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, घोषणा करती है कि एक कार्यक्रम चलाएंगे। कार्यक्रम का नाम क्या रहेगा, तो हर घर तिरंगा। फिर क्या होता है, 22 जुलाई 2022 किनका ट्वीट आता है, तो श्री नरेंद्र मोदी जी का ट्वीट आता है। ठीक है, honourable prime minister of India. ठीक है, तो मोदी जी का ट्वीट आता है जिसमें लोगों से आह्वान करते हैं कि हमको क्या करना है, तो 13 से लेके 15 अगस्त तक हमें क्या मनाना है, हर घर तिरंगा कार्यक्रम को मनाना है। बेसिकली क्या था, तो क्या है, इसके माध्यम से जो लोग हैं उनमें जो आज ना ये अच्छे से नहीं चल रहा है, बार बार इससे हिल जा रहा है, तो बीच बीच में ना आवाज़ आएगा मेरा चिड़चिड़ाए टाइप का, तो थोड़ा टेंशन मत लेना, वो आपके ऊपर नहीं है, इसके ऊपर है, पेन के ऊपर। तो मैं जो राष्ट्रीयता या नेशनलिस्टिक फीलिंग है, इसको क्या करना है, बढ़ाना है, जागृत रखना है इसके लिए। और सेकंड बात, इतना सारा तिरंगा लगाओगे तो तिरंगा बनाना भी पड़ेगा, तो इससे क्या होगा, रोजगार भी बढ़ेगा या एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ जाने वाला है। ठीक है, तो बोले हैं कि तेरह से पंद्रह अगस्त तक क्या करना है, तो जितने भी लोग हैं ना, सब लोग अपने घर में, अपने ऑफिस में, प्राइवेट ऑफिस हो चाहे सरकारी ऑफिस हो, अपने घर में कोई भी खुला जगह पर क्या करना है, बढ़िया से तिरंगा झंडा को फहराना है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए तिरंगा हमारा राष्ट्रीय ध्वज होने के साथ साथ हमारी राष्ट्रीय गरिमा का प्रतीक भी है। तो उससे जुड़े हुए नियम कायदा कानून है, ऐसे आप जो मन चाहे जैसा मन चाहे वैसा तिरंगा को नहीं फहरा सकते। तो इसके लिए क्या किया गया था, एक ठो भारतीय ध्वज संहिता बनाई गई थी। ठीक है, फ्लैग कोड ऑफ इंडिया। ठीक, अब ये जो ध्वज संहिता फ्लैग कोड है, इसमें समय समय पर क्या किया गया है, तो अमेंडमेंट, बदलाव किए गए हैं। ठीक है, तो ये जो ध्वज संहिता है उसमें अभी 20 जुलाई को एक बदलाव किया गया और कहा गया कि अब कोई भी व्यक्ति जो है क्या कर सकता है, चाहे रात हो या दिन हो, तिरंगा झंडा जो है उसको फहरा सकता है, हॉइस्ट कर सकता है। ठीक है, पहले कैसा था कि साधारण आदमी लोग जो हैं वो हर दिन नहीं फहरा सकते थे, कुछ विशिष्ट दिनों पर फहराया जा सकता था। ठीक, अब ऐसा बोल दिए कि अब बढ़िया से फहराइए, तभी तो लोग फहरा पाएंगे ना, नहीं तो ध्वज संहिता का उल्लंघन हो जाएगा, आप लोग मनाने जाओगे कार्यक्रम तो आप ही लोग का कार्यक्रम हो जाएगा, अरेस्ट हो जाओगे। अच्छा, आपको एक चीज़ और याद रखना है, 2009 में इस ध्वज संहिता में एक बदलाव किया गया था। क्या था कि रात को अगर तिरंगा आपको फहराना है तो एकदम बहुत बड़ा जो पोल है एकदम ग्रैंड तरीके से उसमें फहराना है और उसमें क्या पढ़ना चाहिए, लाइट पड़ना चाहिए। मरीन ड्राइव देखे हो ना, तो वैसी जगह में अंधियार में लाइट मार के बड़े जनिक ऐसा करना है तो 2009 में वैसा अमेंडमेंट हुआ था कि कर सकते हो करके। और 20 जुलाई जो अमेंडमेंट हुआ है उसके बाद अब कोई भी व्यक्ति रात हो चाहे दिन हो, अपने घर में चाहे किसी खुले मैदान पर, खुले स्थान पर, अपने ऑफिस में भी जहाँ चाहे वहाँ पर तिरंगा को फहरा सकता है। इससे लोगों के मन में जो राष्ट्रीयता की भावना है, नहीं है तो जागृत हो जाएगी, है तो और बढ़िया हो जाएगा। ठीक बात है। तो ऐसा इसमें चेंज किया गया। और फिर क्या हो गया, तो इसीलिए अब हम लोग 13 से 15 अगस्त जो है इसमें क्या मनाने वाले हैं, तो हर घर तिरंगा जो है उस कार्यक्रम को हम लोग मनाएंगे। तो मोदी जी अपील किए हैं कि सबको अपन अपन घर में तिरंगा झंडा को क्या करना है, फहराना है। क्लियर है। अच्छा, छत्तीसगढ़ में आते हैं। अब ये जो तैयारी है हर घर तिरंगा प्रोग्राम, इसकी तैयारी को देखने के लिए अमित शाह जी जो है ना, उनका और हमारे सीएम बघेल जी, ठीक है, इनका वर्चुअल मीटिंग हुआ। मीटिंग के बाद बघेल जी ने भी क्या है, लोगों से आह्वान किया है कि इस प्रोग्राम में आपको क्या करना है, तो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना है। तो वैसे तो 11 से 17 अगस्त तक का ये प्रोग्राम है, लेकिन 13 से 15 अगस्त तक हर घर में, ठीक है, एवरी हाउस, उसके अलावा जितने भी कार्यालय ऑफिसेज हैं, चाहे शासकीय हो चाहे निजी हो, मतलब गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, शैक्षणिक संस्थान हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, अर्धशासकीय कार्यालय हैं, मतलब सेमी गवर्नमेंट ऑफिसेस हैं, इसके अलावा व्यावसायिक चाहे वाणिज्यिक कोई भी प्रतिष्ठान हो, कोई भी कमर्शियल इंस्टीट्यूट्स हो कह लो, या इसके अलावा कोई भी गैर सरकारी संगठन है, नॉन गवर्नमेंट कोई भी यूनिट है, सबको क्या करना है, अपने अपने जगह में अपने अपने कार्यालय में बढ़िया से तिरंगा झंडा को फहराना है। तो हमू मन फहराबो और तहु मन फहराहू, समझ गए। खादी ग्रामोद्योग एवं हस्तकरघा विभाग है, इसके अलावा स्थानीय स्व सहायता समूह है, ये सब लोग तिरंगे झंडे का क्या करेंगे, निर्माण करेंगे। तो यहाँ से लोगों को क्या मिलेगा, रोजगार मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा झंडा बनाना पड़ेगा, क्यों इतने सारे लोग हैं। अब छत्तीसगढ़ में ढाई करोड़ आदमी हैं, ऊपर ढाई करोड़ ले, तो पिछले बार के हरे, ये बार देखबे तीन करोड़ हो छुएल जात हन हमन, तो कतका कन झंडा लगी, तो अतका कन झंडा बनायल पढ़ी नहीं पढ़ी, तो क्या रोजगार का सृजन, एम्प्लॉयमेंट का जनरेशन होगा। क्लियर है। तो जितने भी सामाजिक संगठन हैं, सार्वजनिक उपक्रम हैं, निजी उपक्रम हैं, मतलब जो कि पब्लिक कंपनीज हैं, प्राइवेट कंपनीज हैं, सबसे यह अपेक्षा की जा रही है और लोगों से भी अपेक्षा की जा रही है कि ये लोग क्या करेंगे, बहुत अच्छी भागीदारी को सुनिश्चित करेंगे, मतलब बहुत प्रॉपरली पार्टिसिपेट करेंगे इस हर घर तिरंगा अभियान में। ठीक है। मेंस में थर्टी वर्ड्स में सीधा पूछेगा, इस अभियान पर, तो बताना कब से कब तक क्या किया गया था, किसने किसने पार्टिसिपेट किया था, इसका उद्देश्य क्या था। प्री में क्या करेगा, डेट पूछेगा, कब से कब तक इसको चलाया गया था। बहुत ज़्यादा डिटेल में है तो मंत्रालय पूछ सकता है, किस मंत्रालय द्वारा, तो संस्कृति। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। मत्स्य उत्पादन में दो गुना से अधिक वृद्धि। बेसिकली जब हम अलग राज्य बने, वर्ष 2000 की बात थी, उस समय हमारे पास कितना जल क्षेत्र था, मतलब कितना वाटर एरिया था हमारे पास, तो कितना था, 1.538 लाख हेक्टेयर। समझ में आया? इतना वाटर बॉडी का हमारे यहाँ क्षेत्रफल था, जिसमें से 1.335 लाख हेक्टेयर, मतलब अप्रॉक्सीमेटली देखोगे तो ये कुछ 86.8 ऐसा कुछ परसेंटेज आना चाहिए। ठीक है, करके देख लेना, वो उसी का आसपास रहेगा। एकदम से परेशान मत होना, अरे सर थे तो ऐसे बता दे, समझ ला उतना नहीं आवत है, फलाना है ढिकाना है करके। तो लगभग इतने क्षेत्र में, इतना जो जल क्षेत्र था हमारा, वो की या उसमें, वो की क्या, उसमें मछली पालन किया जाता था, मतलब डेवलप था, जहाँ पर हम लोग फिशिंग या मछली पालन, फिशरीज वाली एक्टिविटी कर सकते थे। ठीक है, औसत उत्पादकता कितनी थी, तो प्रति हेक्टेयर हमारे यहाँ लगभग 1850 मीट्रिक टन इतना मत्स्य उत्पादन या मछली का उत्पादन हमारे यहाँ होता था। और उत्पादन के हिसाब से हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ जो था, या जो हमारा राज्य छत्तीसगढ़ है, वो भारत में उसका रैंकिंग कितना था, नाइन्थ। समझ में आया? तो जितना भी हमारे यहाँ वाटर का सरफेस एरिया था, जल क्षेत्र था, उसके 86.8% एरिया में क्या होता था, मछली पालन किया जाता था वर्ष 2000 में। उत्पादकता कितनी थी, 1850, रैंकिंग क्या था उत्पादन में, नाइन्थ। लेकिन अभी प्रेजेंट स्टेटस अगर आप लोग देखो तो लगभग उत्पादकता में दो गुना वृद्धि हो चुकी है। अब उत्पादकता पहले 1850 थी, बढ़कर कितनी हो गई है, तो 4000। तो बेसिकली क्या है, सरकार ने बहुत सारी ऐसी योजनाएं स्टेट गवर्नमेंट लेके आई है जिससे कि मत्स्य उत्पादन को बल मिला है। साथ में इसको क्या किए हैं, तो कृषि का दर्जा दे दिए हैं। कृषि का दर्जा देने से क्या हुआ है, इस संबंधित लोन मिलने लगा है सरकार की ओर से, इंटरेस्ट फ्री। समझ में आया? जिससे कि क्या हो रहा है, लोग आकर्षित हो रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इस फील्ड में जुड़ रहे हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट का जनरेशन हो रहा है, नई नई तकनीक आ रही है, उत्पादकता बढ़ गई आपकी, टेक्नोलॉजी बढ़ गई, टेक्नोलॉजी अच्छी आ गई तो उत्पादकता बढ़ गई, लोग ज़्यादा आ रहे हैं तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो गया। ठीक है, अब हो क्या रहा है पता है, तो लगभग हमारे यहाँ जल क्षेत्र कितना हो गया, 2 लाख हेक्टेयर, जिसमें से 1.96 वन, मतलब अप्रॉक्सीमेटली देखोगे तो 98%। तो 98% हमारे यहाँ जो जल क्षेत्र है ना उसमें मछली पालन का कार्य किया जा रहा है। एक बात बता दूं, इकोनॉमिक सर्वे 21-22 देखोगे तो उसमें 94.38% है। एग्जाम में आएगा तो इसी को लगा के आना, समझ में आया ना। तो ये इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार है और ये तत्कालिक परिस्थिति बता रहा है। क्लियर है। ये जो डेटा है ये DPR, department of public relations, और ये भी सरकारी डेटा है। ये थोड़ा पुराना है क्योंकि ये इकोनॉमिक सर्वे 21-22 है, मतलब ये फरवरी 2022 में आया है, मतलब ये डेटा 2021 का है। तो ये भी डेटा आज का नहीं है, इसको भी बता रहे हैं, मतलब कुछ समय पहले का होगा, बट फिर भी बता दे रहा हूँ। इकोनॉमिक सर्वे में जो लिखा है 94.38 कितने मछली पालन होता है, इसी को लगा के आना पूछेगा तो जानकारी के लिए बढ़िया है ये न्यूज़ में, ठीक। तो 98% जो एरिया है लगभग उसमें क्या हो जाता है, मछली पालन हो जाता है हमारे यहाँ। और अब अगर देखोगे ना तो अगर मत्स्य बीज का उच-, उत्पादन या प्रोडक्शन कहोगे तो उसमें फिफ्थ नंबर पर है, और पूरा जो मत्स्य उत्पादन है उसमें छत्तीसगढ़ का रैंक कितना है, सिक्स्थ। तो अगर मछली बीज का जो उत्पादन है उसमें कहे तो फिफ्थ है, और मछली उत्पादन बोलेगा तो सिक्स्थ, पहले नाइन्थ था, ठीक है। तो उत्पादकता दो गुना बढ़ गई है, रीज़न भी मैंने बता दिया है। अच्छा, कृषि से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है तो उसमें आप इन फैक्ट्स को यूज़ कर सकते हो। क्लियर है, लगभग पेपर नंबर 2 में आ जाएगा ये, ठीक है। अच्छा, पेपर नंबर 5 में अगर देखोगे ना तो उसमें उसके पार्ट 1 इकोनॉमी से भी फिशरीज से संबंधित क्वेश्चन बन सकता है 30 वर्ड्स का, और जो छत्तीसगढ़ का भूगोल ज्योग्राफी है उसमें भी 30 वर्ड्स का फिशरीज से संबंधित क्वेश्चन बन सकता है। तो दोनों में से बन सकता है, तो थर्टी थर्टी वर्ड्स में भी आ सकता है। तो अब ऐसा नहीं बोलेगा कि कितना उत्पादन हो गया है या पहले कितना उत्पादन था, नहीं, आपसे पूछेगा कि मत्स्य उत्पादकता जो है छत्तीसगढ़ उसमें रिसेंट ट्रेंड क्या रहा है, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। अगर बहुत ज़्यादा टफ पूछना होगा तो तब आपको ये फैक्ट काम में आ जाएंगे कि पहले कम था अब लगभग डबल हो गया है, पहले 86% पे करते थे, 86.8, और मैं फिर भी कहूँगा ये 98 भले, अ, न्यूज़ में मिल रहा है, बट इकोनॉमिक सर्वे वाला जो डेटा है ना उसको अपन ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो 94.38% जो है उत्पादकता में वृद्धि आई है, ठीक है। तो इस प्रकार से पूछ सकता है, बट चांसेस थोड़ा सा कम है। ज़्यादा चांसेस का यूज़ करने में किस में है, तो ऐसे में, तो ऐसे में आएगा तो आप इसको यूज़ कर लीजिएगा। चलिए अगला क्या है, हर घर हरियाली अभियान। तो सावन का जो पहला सोमवार था जो कि 18 जुलाई, तो Raipur जिला में हर घर हरियाली अभियान चालू किया गया। आपको पता होना चाहिए हमारे सीएम जो है अपने सीएम हाउस में क्या किए हैं, तो रुद्राक्ष का पेड़ लगाए हैं, और पूरे Raipur जिले में जितने सरकारी कार्यालय हैं वहाँ पर वृक्षारोपण का कार्यक्रम चल रहा है। आम लोगों को भी पौधे दिए जा रहे हैं, उसके लिए एक फ़ोन नंबर है, उस फ़ोन नंबर पर कॉल करके आप पौधे ले सकते हैं। बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है, तो Raipur जिले में जो ग्रीन कवर है हरियाली क्षेत्र है उसको बढ़ाना, क्यों? बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है यार यहाँ पर, तो इसको बढ़ाना, ठीक है। और अभियान के अंतर्गत ऐसा माना जा रहा है, ऐसा टारगेट किया जा रहा है कि कम से कम दो लाख से अधिक पौधे हम इस मौसम में क्या करेंगे, लगा देंगे या रोपण इसका कर देंगे। थर्टी वर्ड्स में पेपर नंबर फाइव में सीधा पूछ सकता है ये अभियान को, या आप लोग इसे ऐसे में यूज़ कर सकते हैं अगर कोई एनवायरनमेंट से संबंधित ऐसे आ जाए तो, पर्यावरण से संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। हरेली तिहार पर स्कूलों में गेड़ी नृत्य प्रतियोगिता। तो अगर आप लोग सी जी जी एस में हरेली त्यौहार के बारे में पढ़े होंगे तो आप लोग को पता होगा कि ये सावन अमावस्या को मनाया जाता है। इस बार अट्ठाईस जुलाई डेट पड़ रहा है और इस दिन गांव में एक तो प्रथा होती है कि इसकी गेड़ी चढ़ने की। तो गेड़ी क्या होता है, तो बांस का ऐसा लंबा सा डंडा होता है जिसमें बच्चे लोग चढ़ते हैं और एक नृत्य भी होता है, गेड़ी नृत्य। क्लियर है ये? तो जितने भी शासकीय गवर्नमेंट स्कूल्स हैं और अनुदान प्राप्त स्कूल हैं, मतलब ऐसे स्कूल हैं जिनको गवर्नमेंट से एड मिल रहा है, उन सब में क्या किया जाएगा, तो गेड़ी प्रतियोगिता जो है उसको कराई जाएगी। जो जीतेंगे उनको जो वहाँ के एरिया के लोकल अच्छे किसान हैं जिन्होंने उन्नत कृषि की है या कृषि उत्पादकता में क्या किया है, अपना योगदान दिया है, या ऐसे लोग हैं जिन्होंने कुछ नए तकनीक से कृषि की है, तो उन सब लोगों के द्वारा इनको क्या किया जाएगा, पुरस्कार दिलाया जाएगा। इसके अलावा इस अवसर पर एक संगोष्ठी या सेमिनार भी कराया जाएगा, ठीक है। कहाँ कहाँ पर, तो जितने जिला और विकासखंड मुख्यालय हैं सब जगह, ठीक है। टॉपिक क्या रहेगा इसका, तो थीम रहने वाला है इसका पर्यावरण संरक्षण और हरेली की महत्ता, environmental conservation and importance of Hareli. और इसमें क्या किया जाएगा, उस क्षेत्र के जो उन्नत कृषक हैं, बड़े कृषक हैं, बड़े मतलब ऐसा नहीं है कि ब-, जिनके पास ज़्यादा खेत है उन लोग को कर देंगे, बड़े कहने से मेरा तात्पर्य यह है कि जो लोग कुछ नया कर रहे हैं, मतलब कुछ इनोवेशन के फील्ड में जो लोग बड़े हैं, ठीक है, तो उन सभी को क्या किया जाएगा, पुरस्कृत भी किया जाएगा, ठीक। उसके अलावा ऐसे जो विद्यालय हैं जिनमें बाउंड्री वॉल नहीं है, तो लोगों को वहाँ पर क्या किया जाएगा, मोटिवेट किया जाएगा कि आप प्राकृतिक तरीके से क्या करो, वहाँ पर जो भी उपलब्ध संसाधन है उससे बाउंड्री वॉल को तैयार करो। तो प्राकृतिक तरीके से कैसे करोगे, पेड़ लगा दो चारों तरफ, पेड़ का बाउंड्री बन जाएगा, ठीक है। तो ये था हरेली तिहार पर स्कूलों में क्या होगी, तो गड़ी-, अ, गेड़ी नृत्य प्रतियोगिता। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो गेड़ी नृत्य का वर्णन सिक्सटी वर्ड्स में पूछ सकता है आपको। पेपर नंबर सिक्स कल्चर वाला जो, अ, पेपर है ये, ठीक, भाग तीन में है छत्तीसगढ़ का आर्ट एंड कल्चर, इस पेपर में social aspects of Chhattisgarh, Chhattisgarh का सामाजिक परिदृश्य के नाम से। इसके अलावा हरेली तिहार को आपको सेपरेटली साठ शब्दों में पूछ सकता है इसमें, ठीक है। प्री में अगर देखोगे तो पूछ सकता है भाई कि गेड़ी नृत्य प्रतियोगिता जो है वो छत्तीसगढ़ के किस त्यौहार में शुरू की गई है, क्लियर है ये। तो इस प्रकार का क्वेश्चन मेंस में भी बन सकता है, प्री में भी बन सकता है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। उमंग, तो बेसिकली क्या है, बच्चों के सही पोषण और देखरेख, तो इनके सही न्यूट्रिशन और केयर के प्रभावी क्रियान्वयन, मतलब इसका इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन के लिए इस फील्ड से जुड़े जितने भी हितधारक हैं, मतलब जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, उनकी क्या भूमिका है, मतलब उनका क्या रोल है और उनके बीच में समन्वय मतलब कोऑर्डिनेशन, इस पर ना राज्य स्तरीय मतलब स्टेट लेवल पर एक वर्कशॉप या कार्यशाला उमंग का आयोजन किया गया था। मैं आपको बताता हूँ एक चीज़ समझिएगा, लगभग हमारे राज्य में ना 45 क्या है तो है बाल गृह या चिल्ड्रन होम। तो बेसिकली क्या है, ये जो बाल गृह चिल्ड्रन होम है, यहाँ पर बच्चे रहते हैं, ऐसे बच्चे रहते हैं जिनके परिवार नहीं है। लेकिन सरकार का, न सिर्फ राज्य बल्कि केंद्र सरकार का भी क्या मानना है कि इन बच्चों का प्रॉपर विकास जो है ऐसे गृहों में रहकर, ऐसे गृह मतलब गृहों में रहकर, इंस्टीट्यूट्स में रहकर नहीं हो सकता है, पॉसिबल नहीं है। तो इनको क्या करना पड़ेगा, इनको ना समाज की मुख्य धारा से जोड़ना पड़ेगा। समझ में आया? तो इसलिए हमारे राज्य में और क्या है, तो हमारे राज्य में 13 स्पेशलाइज्ड एडॉप्शन एजेंसीज, विशिष्ट दत्तक ग्रहण अभिकरण है। क्लियर है? तो सरकार खुद चाहती है कि ये जो बच्चे हैं उनको पालक परिवार, फोस्टर होम्स मिले जिसमें जाकर ये बच्चे रह सकें और उनको क्या हो तो एक परिवार का माहौल सोसाइटी के अंदर रहकर वो लोग क्या हो सकें, डेवलप हो सकें। और इसीलिए इस कार्यशाला वर्कशॉप उमंग जो है उसका आयोजन किया गया था, ताकि बच्चों में जो सही पोषण है, देखरेख के जितने भी कार्यक्रम चल रहे हैं, तो उनके न्यूट्रिशन और केयर के जो प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनका क्या करना है, तो प्रभावी तरीके से क्रियान्वयन, इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है। और उसके लिए जवाबदारी जितने भी हितधारक हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, उनकी क्या भूमिका है या क्या उनकी इसमें या क्या उनका रोल है और उनमें किस प्रकार का समन्वय, कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, उस पर यह कार्यशाला थी। ठीक है। शुभारंभ किसने किया है, तो शुभारंभ श्रीमती अनिला भेड़िया जी ने किया है। महिला बाल विकास मंत्री हैं छत्तीसगढ़ सरकार में ये। और ये जो प्रोग्राम है छत्तीसगढ़ में यूनिसेफ के सहयोग से इसको चलाया जाएगा और छत्तीसगढ़ को या छत्तीसगढ़ के 10 जिलों को, 10 डिस्ट्रिक्ट्स को विशेष फोकस में लिया गया है, या इस कार्यक्रम के अनुसार छत्तीसगढ़ के 10 जिलों को स्पेशल फोकस में रखा गया है। क्लियर है ये बात? अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम चल रही है वात्सल्य, मिशन वात्सल्य करके, समझ में आया। अभी अभी इसको लेके गाइडलाइन जारी हुई है। मिशन वात्सल्य वैसे तो केंद्र प्रवर्तित योजना है, बच्चों के विकास के लिए ही है। नाम अभी बदला गया है, लेकिन लगभग ये 2009-10 से स्कीम चल रही है, ठीक है। और ये जो मिशन वात्सल्य है ना, ये आपको सेपरेटली पूछ सकता है 30 वर्ड्स में, मिशन वात्सल्य। तो मिशन वात्सल्य को 30 वर्ड्स में आप रेडी कर लेना इसमें से, ठीक है। उमंग जो है ये आपको ऐसे में काम आएगा, तो महिला बाल विकास से संबंधित अगर कोई ऐसे आ रहा है तो इस कंटेंट को आप यूज़ कर सकते हैं, या 30 वर्ड्स में सीधा आपको पेपर नंबर 5 का भाग 1 जो है ना, उसमें आपको सीधा पूछ सकता है कि ये जो उमंग संगोष्ठी थी या उमंग क्या है करके डायरेक्ट पूछ लेगा, तब आप बता दीजिएगा उमंग क्या है, ठीक है। चलिए आगे, जगदलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का नामकरण किसके नाम से कर दिया गया है? झाड़ा सिरहा जी के नाम से, ठीक है। बहुत सारा न्यूज़ है, उसको पढ़ लेना, काम का इतना ही है, प्री में आएगा किसके नाम से नामकरण है, झाड़ा सिरहा। पता होगा 1876 में एक ठो विद्रोह हुआ था, नाम क्या था? मुड़िया विद्रोह। और ये जो मुड़िया विद्रोह था ये शासक भैरमदेव के काल में हुआ था। और इसी के नायक कौन थे? झाड़ा सिरहा। और इन्हीं के नाम पर क्या किया गया है? तो Raipur इंजीनियरिंग, सॉरी यार Raipur बोल में भी जगदलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का नामकरण, ठीक है। तो इसके लिए जो आदेश है कौशल विकास, तकनीकी शिक्षा और रोजगार विभाग मंत्रालय महानदी भवन द्वारा जारी भी किया जा चुका है। इसका मतलब ये है कि अब ये चीज़ फुल एंड फाइनल, पहले प्रपोज था, अब इस पर सील मुहर लग गया है, ठीक है। चलो अब अगला क्या है, ग्रिड पुरस्कार। तो वनवासी जो महिलाएं हैं, ठीक है, उनकी नई अंतर्राष्ट्रीय पहचान बन रही है। तो देखिए क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ है, उसको लघु वनोपज प्रोसेसिंग के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उपलब्धि हासिल हुई है। समझ में आया? तो बेसिकली छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ जो है उसको क्या उपलब्धि हासिल हुई है, तो उसके माध्यम से हमारे राज्य में क्या हो रहा है, तो संधारणी विकास हो रहा है। मतलब कैसा डेवलपमेंट है, तो सस्टेनेबल, गरीबी का उन्मूलन हो रहा है, गरीबी हट रही है, पॉवर्टी का एलिविएशन हो रहा है, और महिला सशक्तिकरण तो विमेन एम्पावरमेंट भी हो रहा है। और इसीलिए छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ है, इसको क्या मिल रहा है, तो ग्रिट पुरस्कार। कहाँ मिल रहा है, तो सिंगापुर दिख रहा है, सिंगापुर है ये। इसके अलावा जगदलपुर और कोरबा के दो महिला स्व सहायता समूह भी पुरस्कृत होंगे, इनको भी ग्रिट पुरस्कार मिलने वाला है। क्लियर है? तो कौन कौन महिला लोग हैं तो देख लो भाई। तो देखना, बकावंड वन धन केंद्र की सदस्य हैं, बकावंड मतलब ये बस्तर है, सुश्री पद्मिनी बघेल और सुश्री बेलाबाई कश्यप। और डोंगा नाला ये कोरबा में है, वन धन केंद्र की सदस्य हैं सुश्री सरोज पटेल और सुश्री फूलबाई नेती। तो सबसे पहले तो प्री का क्वेश्चन बन जाएगा भाई, नाम से पूछेगा। अगला क्या क्वेश्चन रहेगा, कहाँ, तो अगला क्वेश्चन ये बन जाएगा। फिर नाम के बाद छत्तीसगढ़ में किसे, तो सिंगापुर में छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ। इसके अलावा महिलाओं का क्या क्या नाम है, पद्मिनी बघेल जी, बेलाबाई कश्यप जी, सरोज पटेल जी और फूलबाई नेती जी। क्लियर है, फूलबाई नेती, सरोज पटेल ये दोनों डोंगा नाला, और बेलाबाई जी और पद्मिनी जी ये दोनों कहाँ पर, तो बकावंड। ठीक, तो प्री का क्वेश्चन ये बन जाएगा। मेंस का क्वेश्चन आपको क्या है, सीधा पूछेगा कि ये वन धन केंद्र क्या होता है, तो ये भी एक वन धन योजना है, केंद्र प्रवर्तित है। ठीक है, लगभग मुझे ऐसा याद है 2018 में चालू हुई है। ठीक, तो ये जो योजना है ना, इसमें वन धन केंद्र बनाए जा रहे हैं ताकि प्राथमिक रूप से जो लघु वन उपज है, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, उनका प्रसंस्करण, प्रोसेसिंग हो सके, जिससे क्या हो तो जो लोग हैं, मतलब जंगलों में रहने वाले जो आदिवासी लोग हैं, जनजाति लोग हैं, उनमें क्या हो सके, विकास हो सके, और साथ में क्या हो सके तो इनके लिए आजीविका, लाइवलीहुड जो है उसका निर्माण हो सके। उसके लिए ये योजना थी और उसी के लिए वन धन केंद्र बनाया गया, उसी की ये चारों महिलाएं सदस्य हैं। समझ में आ गया? तो एक बार फिर से देख लेते हैं अपन, छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज जो संघ है उसको क्या मिल रहा है, ग्रिड पुरस्कार। इसके अलावा दो महिला स्व सहायता समूह हैं जिनमें दो दो लोग हैं, तो एक बस्तर वाला उसमें पद्मिनी जी हैं, बेलाबाई जी हैं, और डोंगा नाला वाले में सरोज जी हैं, फूलबाई नेती जी हैं। इनको पुरस्कार मिला। क्या कारण था, तो <clears throat> जो लघु वनोपज प्रोसेसिंग छत्तीसगढ़ में हो रही है उसके कारण सस्टेनेबल डेवलपमेंट, संधारणीय विकास हो रहा है, पॉवर्टी का अलिविएशन हो रहा है, गरीबी हट रही है, गरीबी उन्मूलन हो रहा है, और महिला सशक्तिकरण, विमेन एम्पावरमेंट हो रहा है। ठीक है, क्वेश्चन भी बता दिए मैंने प्री और मेंस में क्या आ सकते हैं करके। चलो, गौमूत्र की खरीदी तो 28 जुलाई हरेली है, तो हरेली तिहार के एडवांस में तुम लोग एकदम गाढ़ा गाढ़ा बधाई हो। ठीक है, और इसी अवसर पर अब गौमूत्र की भी खरीदी होगी 4 रुपये प्रति लीटर। ठीक, तो छत्तीसगढ़ सरकार जो है वो गोबर भी खरीदती है और अब गौमूत्र भी खरीद रही है। इनको कीटनाशक बनाने के लिए, खाद बनाने के लिए, पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। एक इसका ना सेकेंडरी टाइप का ना मैं बेनिफिट बता रहा हूँ, पता नहीं आप लोगों ने कभी सोचा है कि नहीं।
बहुत सारे शहरों में आप देखना सड़क पे ना गायों के रहने की बहुत बड़ी समस्या है। तो होते क्या हैं, जितने भी गौ पालक रहते हैं ना, ये लोग क्या करते हैं, जब तक गाय दूध देती है तब तक इसको पालते हैं, और गाय दूध देना बंद कर देती है उसको हटा देते हैं, छोड़ देते हैं रोड में। कई बार भूख प्यास में मर जाती हैं, कई बार क्या होता है इन पे बहुत सारे एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, कभी इनके कारण लोग मर जाते हैं, कभी एक्सीडेंट्स में गाय खुद भी बहुत ज़्यादा इंजर्ड हो जाती है, कभी मर जाती है। कई बार तो हमने अपने आंखों के सामने भी देखा है। अब इससे क्या होगा, लालच के लिए ही सही आदमी गाय को अपने यहाँ रखेगा कि गोबर और गौमूत्र को बेचकर पैसा कमाया जा सकता है। तो बहुत शानदार, एक तीर से दो शिकार है। तो फ़ायदा भी है, जानवर को भी फ़ायदा है और इंसान को भी फ़ायदा है। ठीक है, तो मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगा ये, पता नहीं आप लोग इस दिशा में कभी सोचे कि नहीं। क्षेत्रीय परिवहन सुविधा केंद्र, तो ये ऐसा राज्य है छत्तीसगढ़ हमारे देश में जहाँ पर क्या बन रहा है, तो रीजनल ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी सेंटर। ऐसे एक हज़ार क्षेत्रीय परिवहन सुविधा केंद्र खोलने की योजना है। क्या होगा, तो आपको पता होगा कि ये आरटीओ बस एक ऐसा चीज़ है जिसमें बिना आप एजेंट के काम नहीं करा सकते, बड़ा मुश्किल होता है। एक ऑफिस रहता है और वहीं पे सब काम होता है और जिनका पहचान है उन्हीं काम हो पाता है। तो ये ऐसे छोटे-छोटे सेंटर्स रहेंगे जिसके माध्यम से छोटा-मोटा जो चीज़ है उसके लिए आरटीओ कार्यालय के चक्कर करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपको लाइसेंस चाहिए, छोटी-मोटी और भी सुविधाएँ हैं, सब की सब यहाँ से करी जा सकेंगी रीजनल ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी सेंटर या क्षेत्रीय परिवहन सुविधा केंद्र से। तो गुड गवर्नेंस टाइप का अगर कोई ऐसे आएगा ना, तो ये आज तो लिखाच नहीं कहा भैया, तो गुड गवर्नेंस टाइप का अगर कोई अरे ऐसे आएगा ना तो उसमें आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फाइनल आज के लिए लास्ट रहेगा ये। तो रविंद्र चौबे जी छत्तीसगढ़ के नए पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री बन गए हैं। आपको पता होना चाहिए कि टी एस सिंहदेव के पास पहले ये विभाग था, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और इस्तीफा देने के बाद राजपत्र में प्रकाशित हो चुका है। श्री रविंद्र चौबे जी जो हैं, इनको अब क्या किया जाएगा, इस विभाग का प्रभार सौंपा जाएगा। क्या सौंपा जा चुका है। तो अब उनके पास संसदीय कार्य एक विभाग है, दूसरा क्या है कृषि विकास किसान कल्याण, जैव प्रौद्योगिकी, तीसरा पशुधन है, चौथा मछली पालन है, फिर जल संसाधन है और क्या है पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग। क्लियर है। तो छह विभाग उनके पास हो गए। तो छत्तीसगढ़ में दो ऐसे मंत्री हैं जिनके पास छह विभाग है, एक है सीएम भूपेश बघेल जी और दूसरे कौन है, तो रविंद्र चौबे जी। तो पहले पंचायत मंत्री टी एस सिंहदेव जी थे, अब हटके कौन बन गए हैं, हटके क्या उन्होंने इस्तीफा दिया और उसके बाद बन गए हैं रविंद्र चौबे जी। क्लियर है ये। चलिए तो फाइनली इस वीडियो को एंड करने से पहले क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो नवीन पंचायत ग्रामीण विकास मंत्री कौन है, ठीक है, देख के बता दीजिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, सिंगापुर में आयोजित, सिंगापुर दिख रहा है ना फिर से, ये फॉन्ट के कारण है, सिंगापुर में आयोजित ग्रिड पुरस्कार समारोह के बारे में सही कथन को बताना है, वन टू थ्री है, देख के बताइएगा। अगला क्वेश्चन है क्या, शासकीय अनुदान प्राप्त स्कूलों में गेड़ी नृत्य प्रतियोगिता का आयोजन कब करना प्रस्तावित है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है उमंग जो प्रोग्राम है उसके बारे में आपको बताना है, क्या सही है क्या गलत है। उसके बाद फिर, फिर से सही कथन का चयन करना है, ये मत्स्य उत्पादकता, ठीक है, फिश, फिशेस का जो प्रोडक्टिविटी है उसके बारे में, तो आप इसको देख लीजिएगा। आप लोगों से निवेदन ये है कि जो भी सही आंसर्स हैं उसको क्या करिए, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइए। जून वाला जल्दी ही डाल दूंगा, बट मेरा पहले मोटिव क्या है कि अभी मैं स्टार्ट किया हूँ तो जुलाई वाले को कंटिन्यू रखूँ, ठीक है। तो यहाँ का कंटिन्यू रहेगा, बीच में जून का डाल दूंगा यार, थोड़ा सा तो विश्वास किया करो मेरे बात का। चलो ठीक, तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। फिर से आप सभी से नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी, जिसमें मैं क्या करूँगा, तो ये जो जुलाई वाला मंथ है ना, इसको पूरा एंड कर दूंगा अगले current affairs में। चलिए, तो आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.